हे गाईज, mostly welcome to all of you in this video, स्वागा थे आपसे भी का इस वीडियो में और आप जानते कि पार्टले पुतिर मट सीडिये में जो पार्ट बार्ट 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 पार्ट का जो एक्जामनेशन फार्म फिल हो रहा था उसमें कई सारे प्राब्लम आ रहा थे जिसमें सबसे मेजर प्राब्लम था नो रिकॉर्ट फाउंड का प्राब्लम हरा कि उन्वर्सिटी इसके लिए सॉलूशन भी लाये लेकिन सॉलूशन लेट आया और आज डेट ओवर हो गया यानि आज तारीक था आपका आठ एंड डे दे ले थी कि आप एक पॉइंट कीजिए हलाकि कल से जो स्टुएंट से जो जो कॉलेज विजिट करें वो कॉलेज विजिट करके वो प्राब्लम को ठीक करवार है लेकिन गरीमत यह रही सबसे आल ओबर की बात कि आपका डेट एक्स्टेंशन हो गया यानि पार्टले पु प्राब्लम या फिर ब्लैंक पेज का प्राब्लम अभी तक दिखा रहा है प्लस अगर आपको कुछ भी चेंज कराना रहा है जैसे कैटेगरी नेम मिस्टेक कुछ भी अगर चेंज कराना तो उसका क्या कुछ प्रोसीजर है प्रोसीजर भी हम आपके लिए बताते हैं सबसे क्या जाता है कि प्रिक्षा प्रपत्र विश्विदाले के पोर्टल बे भरने किती थी 9.2022 से लेकर करके 11. 6022 तक विस्तारित की जाती यानि एकस्टेंड की जाती ध्यान कहेगा ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो तारीक इव आपका विस्तारित क्या जाता है तो विला मुसुल के साथ अस्ट्रेंट 12-6-2022 से लेकर करके 13-6-2022 तक के लिए 1450 रुपे ध्यान रखेगा एंड BC1 and SCST के लिए 950 रुपे एंड विला मुसुल का आपका 100 रुपीज इसके बाद जो आपका ये जो एक्स्ट्रा चार्जे लगता है चार्जे के बारे में यहां पर बताया गया है यहां पर दिकीं बता जा रहा है कि जो सभी के टेगरी का जो स्ट्ट्रा यहां पर जो डिगरी थर्ड वाले स्ट्ट्रा यहां पर ध्यान रखेगा तो यह टोटाल पह्ता हुँ आपका रूपीज का जेनरल और बीन तु केटेगरी के टूएंट्स का यहां पे जो बीची वन एंड लूपीज का फूरीं हंड़ रूपीज का प्यर्मेंट का नहीं चोदा सूरु करना होता है वहीं वोकेशन courses का है तो तो सब बोले mistake हुआ था यहाँ देख लिजेगा तो यह आपका जो date extension का notice है बात की जाएगर problem के बारे में यादि अगर आपका अभी तक no record form बगरा का अगर problem देख रहा है तो इसका solution क्या है finally आज से हर एक college में एक जो appoint करना था वो appoint कर दिया जा चुका है और मैं बात करूं A.N. college के बारे में कई सारे candidate A.N. college आज विजिट किये थे वो A.N. college के बारे में बता रहे थे कि उनका later A.N. college में लिया गया और वहाँ से बताया गया कि उनका problem साम होते होते ठीक हो जाएगा और वो examination form को feel कर सकते हैं तो इसी प्रकार से हर एक college में जो एक employee को रखना था इस सारे problem को लेकर करके जो dean ने यानि dean sir ने जो order दिया था हर एक principal को personally call करके order दिया था तो वो अब पटरी पर आ चुका है यानि अब आपका problem ठीक होने का जो time है वो time आ चुका है तो अगर अभी भी आपका no record phone का problem अगर आपका दिखा रहा है तो आपका काम है क्या कि आपको एक letter लिखना है principal के नाम पे to the principal and mention कि जेगा subject में बतायेगा no record phone problem and बतायेगा क्या part 2 प्रमोटेड है या part 3 में प्रमोटेड है यह भी बतायेगा इस letter में हमेशा mention कि जेगा अपना name बगर अपना registration number अपना previous year का roll number यह सारा mention कि जेगा कौन साभी से में promote यह भी बतायेगा and साथ में जो भी आपका previous class हुआ यानि अगर part 3 के student से तो part 2 का result अगा जेगा अगर आप पार 2 के student से तो part 1 का result आगा जेगा इसके बाद आप इसे college के counter पर submit किजेगा आप आजेगा कि 24 to 48 आवर से भी कम टाइम में यानि maximum 24 आवर में वो अपडेट कर दे जागा अगर किसी भी प्रकर का mistake है no record phone का problem है कुछ भी हो वो अपडेट हो जागा तो guys आसा करते यह important update आप चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब किजेगा ताकि further and future तमाम सारे अपडेट आपको to the time मिल सेगे और वीडियो आपको पसंद आता तो वीडियो को like भी जरू किजेगा